Hello dear students, welcome back to organised knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 26 for class eighth सामाजिक विज्ञान की बच्चों ये Worksheet है जो आपके लिए 18 जनवरी 2021 के लिए शेड्यूल की गई है शिक्षा निदेशालय की ओर से। आज की Worksheet का टॉपिक है बच्चों सामाजिक और राजनीतिक जीवन पाठ आठ हाशिएकरण से निपटना। ठीक है, तो ये हमारा जो चैप्टर है ये हम करेंगे। और अभी तक बेटा आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आप बच्चों को हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आज हमारे देश के आदिवासी, दलित, मुसलमान, औरतें एवं अन्य हाशियाई समूह जागरूक हो चुके हैं। तो बेटा लास्ट Worksheet में हमने पढ़ा था कि लोग जो है वो हाशिएकरण का शिकार हो जाते हैं, अपने आप को दूसरों से अलग समझने लगते हैं। और इसमें हमने आदिवासियों का एग्जाम्पल भी किया था, मुसलमानों के बारे में समझा था। और आज हम यह जो है पढ़ेंगे कि ये लोग जो है आज जागरूक हो चुके हैं और यह दलील दे रहे हैं कि एक लोकतांत्रिक देश का नागरिक होने के नाते उन्हें भी बराबर के अधिकार मिलने चाहिए और उनके अधिकारों की रक्षा होनी चाहिए। यहाँ तक कि उनमें से बहुत सारे लोगों ने अपनी चिंताओं को दूर करने के लिए संविधान का सहारा लेते हुए मौलिक अधिकारों का उपयोग भी किया है। तो बहुत सारे लोग अपनी चिंताओं को दूर करने के लिए संविधान का सहारा लेते हैं और अपने मौलिक अधिकारों का उपयोग करते हैं। मौलिक अधिकारों का उपयोग करना, जहां तक हाशियाई तबके की बात है, उन्होंने इन अधिकारों को दो तरह से इस्तेमाल किया है। पहला उन्होंने कैसे इस्तेमाल किया है? पहला, अपने मौलिक अधिकारों पर जोर देते हुए उन्होंने सरकार को उनके साथ अन्याय पर ध्यान देने के लिए मजबूर किया है। और दूसरा, उन्होंने इस बात के लिए दबाव डाला है कि सरकार इन कानूनों को जल्दी लागू करे। यानी उन्होंने अपने अधिकारों की रक्षा के लिए अपने जो मौलिक अधिकार हैं उनका इस्तेमाल किया है। कई बार हाशियाई तबकों की संकट की वजह से ही सरकार को मौलिक अधिकारों की भावना के अनुरूप में कानून बनाने भी पड़े हैं। अब देखिए, संविधान का जो अनुच्छेद पंद्रह है उसमें क्या कहा गया है? उसमें कहा गया है कि भारत के किसी भी नागरिक के साथ धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा और समानता के अधिकार का हनन होने पर दलित इस प्रावधान का सहारा ले सकते हैं। तो ये किसमें कहा गया है? ये संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में कहा गया है। उसके बाद देखिए, संविधान के अनुच्छेद सत्रह के अनुसार अस्पृश्यता या छुआछूत का उन्मूलन किया जा चुका है। तो अस्पृश्यता यानी छुआछूत, उसका उन्मूलन ऑलरेडी हो चुका है अनुच्छेद सत्रह के अनुसार। इसका मतलब यह है कि अब कोई भी व्यक्ति दलितों को पढ़ने, मंदिर में जाने, सार्वजनिक सुविधाओं का इस्तेमाल करने से नहीं रोक सकता। अतः छुआछूत अब एक दंडनीय अपराध है। तो ये अनुच्छेद सत्रह के अनुसार इसका ऑलरेडी जो है उन्मूलन हो चुका है। अब किसी भी दलित को कहीं पर भी जाने की पूरी स्वतंत्रता है। हाशियाई तबकों के लिए कानून संविधान को लागू करने के लिए राज्य और केंद्र सरकारें जनजाति आबादी वाले या दलितों की अधिक आबादी वाले इलाकों में विशेष प्रकार की योजनाएं लागू करती हैं। कई स्थानों पर दलितों और आदिवासियों को सरकार की ओर से मुफ्त या रियायती दरों पर छात्रावास या शिक्षा संबंधी सुविधाएं वो भी उपलब्ध कराई जाती हैं। तो उनको आदिवासियों को, दलितों को, उनको जो है हॉस्टल फैसिलिटी दी जाती है, शिक्षा संबंधी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। असमानता को खत्म करने के लिए आरक्षण की व्यवस्था भी की जो है की गई है। तो आरक्षण जो है वो दिया गया है, जिसमें शिक्षण संस्थान, सरकारी नौकरियों में दलित और आदिवासियों की सीटें जो है वो आरक्षित की गई हैं, कुछ परसेंटेज उनको दी गई है, ठीक है, जिसको हम आरक्षण कहते हैं। कॉलेज, खासतौर से मेडिकल कॉलेज में दाखिले लेने के लिए न्यूनतम अंक सीमा तय की गई है, ठीक है, और इसके साथ विशेष जो है जो छात्रवृत्ति मिलती है उसका भी प्रावधान किया गया है। और अब देखिए बेटा, क्रियाकलाप है, हम सब इंसान हैं और हम समान हैं, इस वाक्य पर दस लाइन लिखिए या कोई भी चित्र आप बनाइए। तो हम सब इंसान हैं, हम सब समान हैं, इस पर आप अपने खुद के जो है विचार यहाँ पर लिख सकते हैं कि किस तरह से आप जो है इस पे लाइनें लिखेंगे और इस पे एक आप चित्र भी बना सकते हैं कि किस तरह से जो ह्यूमैनिटी है वो बहुत जो है होनी चाहिए, लोगों में ह्यूमैनिटी होनी चाहिए एक दूसरे के प्रति, ठीक है, और किस तरह से समानता होनी चाहिए उस पर आपको बहुत सारे डायग्राम, बहुत सारे जो है इमेजेस मिल जाएंगी। आ, आप नेट से गूगल करके जो है वहाँ से बना सकते हो। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है, संविधान में लिखित अनुच्छेद पंद्रह और सत्रह के बारे में लिखना है। तो अनुच्छेद पंद्रह जो है यहाँ से लिखेंगे, ये जो है अनुच्छेद पंद्रह हो जाएगा और ये यहाँ से लिख दीजिए अनुच्छेद सत्रह। तो ये दोनों के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है, तो यही आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर भी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हाशियाई समूह के लोग अपने अधिकारों की रक्षा कैसे करते हैं? तो जो हाशियाई समूह के लोग हैं वो अपने अधिकारों की रक्षा कैसे करते हैं, आइए करते हैं इसका आंसर। तो यहाँ से आप आंसर लिखेंगे, जो हाशियाई समूह के लोग हैं अपने अधिकारों की रक्षा करने के लिए कानून का सहारा ले सकते हैं तथा न्यायालय भी जा सकते हैं। तो ये लोग कानून का सहारा ले सकते हैं और न्यायालय में भी वो लोग जो है जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, हाशियाई लोगों को सरकार कौन कौन सी सुविधाएं देती है? तो जो हाशिएकरण के शिकार लोग हैं, जो अपने आप को इक्वल नहीं समझते या जिनको जो है पूरी सुविधाएं जो और लोगों को मिली हुई हैं वो सुविधाएं नहीं मिली हुई हैं, तो उनको सरकार कौन कौन सी सुविधाएं देती है? तो उनको कौन कौन सी सुविधाएं दी जाती हैं? नंबर एक लिख देंगे आप छात्रावास की सुविधा, नंबर दो मुफ्त शिक्षा, नंबर तीन आरक्षण और नंबर चार आप लिखेंगे स्कॉलरशिप। तो ये इस तरह की सुविधाएं जो हैं वो सरकार उनको देती है। अब देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार, आपके अनुसार गरीबी को समाप्त करने के क्या उपाय हैं? अब हमारे जो है आपके अनुसार गरीबी को समाप्त किस तरह से किया जा सकता है? तो गरीबी को समाप्त करने के कुछ उपाय जो है लिखे गए हैं, तो आप लिख देंगे बेटा नंबर एक, शिक्षा का प्रसार के द्वारा गरीबी का उन्मूलन किया जा सकता है ताकि सभी लोग शिक्षित हों और सभी लोग जो है एक दूसरे की जरूरतों को, एक दूसरे की समस्याओं को समझ सकें, सभी को समान अवसर मिले। छोटा परिवार हो तो गरीबी की समस्या को कुछ हद तक जो है यहाँ पर उन्मूलन किया जा सकता है। नेक्स्ट है रोजगार के अवसर सभी को समान रूप से मिलने चाहिए और लघु उद्योगों का सहारा लेना चाहिए, ठीक है, ताकि सभी को जो अपनी जीविका है उसको कमाने का साधन मिल सके। तो ये जो चार पॉइंट हैं ये आप लिख देंगे कि किस तरह से गरीबी को जो है समाप्त किया जा सकता है। तो ये थी आपकी आज की sst की Worksheet. होप बेटा आपको Worksheet क्लियर है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.